है फ्रेंड्स इस वीडियो में हम एक एप्लिकेशन बनाएंगे जिसमें हम यूटूब की वीडियो को इस एप्लिकेशन में प्ले करवाएंगे जो की यूटूब वीवर की थ्रू करवाएंगे ठीक है तो हम स्टैटिक और डाइनमिक दोनों तरह से वीडियो को प्ले है लो फ्रेंड्स? वेलकम टू माई चैनल आज की इस विडियो में हम बनाएंगे एक यूटुब वीडियो प्लेइर ठीक है तो एक हम अपनी Android आप में YouTube वीडियो प्लेयर बनाएंगे कि हम अपनी Android वहाँ पे पेश्ट कर दिया बना के दिखा दिया बट मैं इस वीडियो में आपको कुछ अलग दिखाऊंगा वह कैसे कि आपको मैं एक एक लाइन का कोड आपको समझाऊंगा में चीज ही होते हैं कि आपको समझ में आए हर जो जो कोड हम यूज करेंगी उस सब कोड का मतलब मैं आपको बताऊंगा हर कोड मैं खुद से टाइब करकर लगाऊंगा ठीक है हमने कहीं से कोई कोई कोपी पेस्ट नी करना और इस वीडियो प्लेयर को मैं यूटूब से जो वीडियो कर वाउंगा मैं हमारी एंडूइड आप उसको मैं दो तरीके से कर वाउंगा ठीक है दोनों तरीकह, यह समझा रहा है, प्वहीं कोई डाउट आए तो मेरे कमेंट कर देगा था कहते है रे जै हिर ना होते है तो स्टार्ट करते है अपनी वीडियो तो यह हमारा Android Studio है ठीक है तो यह इस आप में मैंने मैं चाहता हूं कि इस एप में मेरा एक YouTube की वीडियो प्ले हो ठीक है तो इसको प्ले करने के लिए क्या करेंगे सबसे पहले सबसे में में इंपोर्टेंट काम हमने करना है कि इसके अंदर हमने यूटूब की यूटूब लेर की डिपेंडेंसी एड़ करनी है ठीक है तो हम डिपेंडेंसी एड़ करेंगे ठीक है तो लास्ट में जाके हमने क्या करना एक डिपेंडेंसी एड़ करनी है तो फैंट जी जो मैंने डिपेंडेंसी एड़ करी है ठीक है यह डिपेंडेंसी है तो इस डिपेंडेंसी का मै मैंने description में दे रखा है तो आप वहां से copy करके यहां पर लगा देना ठीक है बस यह एक dependency है क्योंकि यह एक अलग में होती है तो इसको यह हम online ही उठा सकते हैं ठीक है तो यह मैंने उठाई है online तो यह यह एक dependency है इसके base पर ही सारा काम होएगा अब इसके बाद का जो भी code होएगा वह मैं खुद type करके बताऊंगा आपको एक-एक लाइन बताऊंगा ठीक है तो यह dependency मैंने description में दे रखी है आप भी वहां से उठा लेना और मैं इसको करेता हूं सिंक अब यह जब डिपेंडेंसी शिंक होगी है अब हम चलते हैं अपने एप पे और वहां पे अपनी प्रोग्रामिंग स्टार्ट कर तो यह देखो मिली डिपेंडेंसी एड होगी है अब हम चलते है अपने एक्सेमेल फाइल में और यहां पे मैं अपना यूटूब जो यूटूब प्लेर व्यू है पहले उसका डिजाइन से सेट करूँ अठीक है तो यहां पे मैं डालेंगे हम यूटूब प्लेयर ठीक है तो देखो सजेशन में आ गया तो फर्स्ट वाला देँगा मैं देता हूं रैप content रैप content क्यों कि जितनी इसकी हाइट होएगी जितनी वीडियो की हाइट होएगी वह अपने आप ही उसको occupy कर लेगा ठीक है और उसके बाद एक और चीज देते हैं इसको ID देता हूं कि का हôm 1560 मैं है को डाला यहां पर यूटूब प्लेयर विउः आ गया मेरा ठीक है यह को यह मारी अब थी पूरी एक तो इस बेडि़ सो इसे यहां पर हम statically play करवा सकते हैं एक मैं statically वीडियो को play करवाएंगे एक dynamic के लिए ठीक है तो पहले मैं static way से आपको video play करवा के दिखाता हूं ठीक है तो क्या करेंगे इसी examen file में हमने क्या करना है video id यहां पर हमने video id देनी है ठीक है अब इस id में आपने क्या डालना यह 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 जो यहां पर जो भी आप id डालोगे जिस video की वह video यहां पर play हो जाएगी ठीक है तो मतलब कि आप यह static way से आप video play करवा रहे हो तो यह एक तरह का simple way होता है YouTube की video को play करवाना बट इसमें होता है कि आपको particular ही किसी video की आइडी डालनी पड़ती है अब यह id कहां से डालोगे वह भी बताता है तो देखो यहां पर यह मेरा YouTube पे मेरा यह जो टेकनिकल चैनल है जो आपको पता ही है ठीक है तो अब तक इसमें 90 वीडियो अप्लोड होगी है ठीक है तो अब देखो मेरे को कोई भी वीडियो मैंने यहां पर प्ले करवानी है ठीक है सपोज मैं क्या करूंगा यह जो लास्ट वाली मेरी वीडियो थी जियो फैंसिंग वाली ठीक है तो इसको मैंने प्ले करवाना है तो मैं क्या करूंगा इस पर करूंगा क्लिक ठीक है यह यह वीडियो मेरी चनल लगेगी बट हमने इसको चलाना नहीं है ठीक है हम क्या करेंगे इस वीडियो इस वीडियो को मैं चाहता हूं कि अपनी उसे एप पर चलाओं यहां पर ठीक है तो क्या करूंगा यह जो वीडियो है इसको यह यूरल है ना इसके टोप में देखो यह यूरल आ रहा है यहां पर देखो equal to के बाद जो एक यह बन रहा है न यह इसकी आइडी होती है ठीक है लिखें न यूटूब डोट कॉम स्लैस वोच कोशन मार्क वी इकोल टू उसके बाद जो भी आता है यह इसकी आइडी होती है हर वीडियो की आइडी डिफरेंट होएगी ठीक है जैसे जितनी मेरी यहाँ पर वीडियो जाना हर वीडियो की जो यूटूब पर वीडियो पड़ी होती है हर वीडियो की आइडी क्या होती है डिफरेंट होती ठीक है अब यहां पर मैंने लगाना है autoplay, autoplay का मलब कहाता है कि जैसी हम app खोलेंगे, जैसी हम इस page पे आएंगे, जहां पर हमने YouTube player view लगाया, तो वो automatically चलने लग देगा, तो यह कर दिया मैंने true, अब चाहिए तो इसको false भी कर सकते हो, यहां पर button आएगा play वाला उस पर click करो के तब ही video चलेगी, तो मैंने by default इसको true कर दिया कि जैसी यह page खुलेगा, तो यहां पर यह automatically चलने लग देगी, ठीक है, तो एक और करते हैं यहां पर full screen mode, इसका full screen mode, full screen button जो है, वो मैं कर देता हम false, ठीक है, तो इतना काम हो गया, अब यह जो हमारा काम हो गया complete यह क्या थ कि हमने static way से YouTube की video को upload कर रहे हैं, तो यहां पर मैंने video ID में YouTube की ID डाल दिया, जो video मैंने play करनी है, उसकी ID यहां पर डाल दिया, और autoplay में क्या कर दिया, by default true कर दिया, आप चाहिए तो false भी कर सकते हो, false करोगे तो क्या होगा, कि आपको button दबाना पढ़ेगा, तब video चलेगी, यहां पर autoplay है, ठीक है, तो इतना काम होगे, आप क्या करते हैं, मैं इसको करता हूँ run, पहले हम यह simple way चला के देखते हैं, यह जो हमारा static way है, इसके तुरू मैं इस video को play करूँगा, ठीक है, उसके बाद फिर हम dynamic way भी करेंगे, उसमें हम बताऊंगा मैं कैसे करना, उसमें जावा फाइल में जाके play करवाएंगे, तो फ्रेंट्स अभी जो मैंने आपको बताया है, वो तो था एक static way ठीक है, अब हम करेंगे dynamic way, dynamic way से हम कैसे video को play करवाएंगे, यूट्यूब की video को, ठीक है, तो उसमें क्या करेंगे, यहां पर हमने यह जो वीडियो आईडी प्ले वगरा जो हमने लगाए था ना, यह कुछ नहीं लगाना, यह यहां से हम करतेंगे, delete, ठीक है, अब यहां पर हमने xml फाइल में बस एक video player लगाना है, यूट्यूब player view, ठीक है, अब हम चलेंगे java file में, ठीक है, java file में चलेंगे, और यहां पर हम dynamic way कैसे use करते हैं, कैसे dynamic video play करवाएंगे, तो यहां पर करेंगे, java file में, ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना है, यहां पर हमने यह जो हमारा youtube video player था ना, उसको define करेंगे, youtube player view, और इसको मैंने दे जिया, इसका मैंने object बना जाए, yt video equal to find view by id, r.id.yt video, अब यहां पर क्या use करेंगे, get life cycle dot add observer, yt video, तो यह क्या था, get life cycle मनलब की हमने इसका life cycle get करना है, youtube का, जो youtube का जो life cycle होता है, जैसे मैंने आपका बताया था कि हमारे android की apps का भी life cycle होता है, activity life cycle, तो वैसा ही life cycle होता है, youtube video player का, तो वो हम यहां पर get करेंगे, ठीक है, तो वो सारा जो life cycle है, वो हम अपनी android app में inherit करके, यहां पर get करके, यहां पर उसको show करवाएंगे, ठीक है, तो यह तभी मैंने यहां पर use किया, अब क्या करना है, अब यह जो मैंने youtube video play रहना, इसी का object use करूंगा, dot add, youtube player listener, अब यहां पर हमने listener use करना है, ठीक है, listener मनलब कि यहां पर, उस video view, वो क्या listen करेगा, कि उसको, अगर उसने apply करनी है, तो वो इस listener की through करेगा, ठीक है, तो इस listener में लगाऊंगा एक adapter, यहां पर हम लगाएंगे abstract youtube player listener, ठीक है, तो यह यह listener मैं use करूंगा, अब इस abstract method में आपने क्या करना है, कौन सा method यहां पर call करोगे, ready वाला, on ready youtube player, youtube player, ठीक है, तो on ready वाला method आपने use कर करना है, तो इसमें मैंने करती है, okay, ठीक है, तो यह देखो method आगया, on ready का, अब इस method के अंदर ही हमने use करना है, कि हमने, यहां पर क्या करना है, कि जो जो भी वीडियो हमने play करवानी है, तो उसको यहां पर call करवाएंगे, कैसे, देख, तो इस line का था हमारा कोई use करना नह करेंगे, ठीक है, एक मैंने string variable ले लिया, और यहां पर मैं इसको इसका object, इसका variable बना जाता हूँ, video id, ठीक है, एक object बना जिया इसका, equal to, अब इसके अंदर मैंने video id के अंदर क्या करना है, कि video की id, जो मैंने पहले बताए थाना है, कि हमने id डालनी है, ठीक है, यहां पर हम की id उठा लूँगा, मैं यहां से, और इस video id में store करवा देता हूँ, ठीक है, अब यह string की form में यहां पर store हो गी है, ठीक है, आप चाहिए तो multiple videos भी यहां पर play करवा सकते हो, ठीक है, जैसे कि यह खतम होएगी, उसके बाद दूसरी video चलने लग जेगी, तो ऐसे, अब क्या हो गया, अब string में string के variable video id में मैं यह id store करवा दिया, ठीक है, अब इस video id को मैं जहां पर भी call करूँगा ना, तो यह video वहां पर play होएगी, ठीक है, तो यह कैसे करेंगे play, यह लेते हैं, यह जो मैंने YouTube video player वाला एक object बनाए था ना, उसको मैं यहां पर करूँगा, use, तो यहां पर use करेंगा, YouTube player dot load, load video, ठीक है, अब देखो, इस load video में क्या आगा है, दो variable आगे, एक string s की form में, एक float, ठीक है, अब string वाला तो यह है, जो मैंने string की form में value को store करवाए था, तो video id में मेरी id store है, तो यहां पर वीडियो id को call करूँगा, comma, अब float v है, float v में हमने कुछ नहीं करना, यहां पर मैं zero लगा देता हूँ, ठीक है, तो इतना काम हो गया हमारा complete, ठीक है, तो यह था एक dynamic way, ठीक है, इतना हमारा code लग गया, ठीक है, यह code लग गया हमारा, listener वाला, यूट, add YouTube player listener, ठीक है, तो अब मैं इसको करता हूँ, run, अब देखते हैं कि हमारी video player क् से run होती है, हेलो friends, welcome to my channel, I hope कि, यह सब ने use कि होता है, कि यह एक होता है, जियोग्राफिकल location, कि हम जब हम अपना Google map use करते हैं, तो हम किसी, तो friend, यह थी मेरी video, तो इसमें हमने कैसे play किया, मैंने आपको बिल्कुल सानवासना में समझा दिया, तो अगर आपको वीडियो अ